नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर कमलेश कुमार मौर्य, PAHALWAN GURUDEEN विधि महाविद्यालय पनारी, ललितपुर के विधि विभाग का विभागाध्यक्ष, आज पुनः एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के समक्ष उपस्थित हूँ। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे भारतीय संविदा अधिनियम अठारह के अंतर्गत प्रस्ताव एवं स्वीकृति की संसूचना या संवहन, Communication of offer and acceptance. इससे पहले कि मैं अपना व्याख्यान प्रारंभ करूँ, कृपया हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर कीजिए एवं हमारे इस चैनल को अनिवार्य रूप से सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। आइए जानें प्रस्ताव एवं स्वीकृति की संसूचना, जिसे हम संवहन भी कहते हैं। एक मान्य संविदा के लिए प्रस्ताव और स्वीकृति का महत्वपूर्ण वाक्यांश में बताया जा चुका है। प्रस्ताव और स्वीकृति में समान महत्व की अगली अपेक्षा उसके संसूचना या संवहन की है। प्रभावी एवं उचित संसूचना पक्षकारों के बीच गलतफहमी और अनुचित स्थिति को दूर करता है। संसूचना की धारणा इसलिए भी महत्वपूर्ण होती है क्योंकि पक्षकार एक दूसरे से दूर और अलग हैं। ऐसे मामलों में संवहन के तरीके जैसे डाक, courier, telegraph, fax, email, telephone इत्यादि बहुत सुसंगत हैं, क्योंकि संसूचना के तरीके प्रस्ताव एवं स्वीकृति के लिए समय का निर्धारण करते हैं। अधिनियम प्रस्ताव और स्वीकृति के पूर्णता में समय के तत्व को बहुत अधिक महत्व देता है। आइए जानें प्रस्ताव की संसूचना, कम्युनिकेशन ऑफ ऑफर। अधिनियम की धारा चार के शब्दों में प्रस्ताव का संवहन तब संपूर्ण हो जाता है जब प्रस्ताव उस व्यक्ति के ज्ञान में आ जाता है जिसे वह किया गया है। अतः यहाँ संवहन का ज्ञान एक सुसंगत तथ्य है। प्रस्ताव चाहे लिखित हो या मौखिक अथवा आचरण द्वारा प्रस्ताव का ज्ञान अति आवश्यक है। इसे एक उदाहरण से समझा जा सकता है, जहाँ आ द्वारा बा अपना घर पाँच लाख में बेचने का प्रस्ताव डाक के माध्यम से करता है। यदि ऐसा पत्र 10 मार्च को भेजा जाता है और 12 मार्च को बा को प्राप्त होता है, यहाँ यह कहा जाएगा कि उक्त प्रस्ताव 12 मार्च को तब हुआ जब अंत में पत्र बा द्वारा प्राप्त कर लिया गया। अतः यह स्पष्ट है कि जब डाक द्वारा कोई प्रस्ताव भेजा जाता है तो उसका संवहन तब पूर्ण होता है जब वह उस व्यक्ति को प्राप्त हो जाए जिसके लिए ऐसा प्रस्ताव किया गया है।
नेक्स्ट जानेंगे स्वीकृति की संसूचना या स्वीकृति का संवहन, कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस। यहाँ दो मुद्दे हैं जिनकी व्याख्या इसके स्पष्टीकरण के लिए की जानी है। वे है स्वीकृति के क्या तरीके हैं और स्वीकृति कब पूर्ण होगा। सर्वप्रथम मुद्दे को लेते हैं जो स्वीकृति की रीति का विषय है। अधिनियम की धारा तीन बहुत साधारण शब्दों में संवहन के दो तरीके बताती हैं। पहला, किसी कार्य द्वारा, दूसरा, लोभ द्वारा संसूचित करना या जो संसूचित करने का प्रयास करना। कार्य द्वारा संवहन का अर्थ है कोई शाब्दिक अभिव्यक्ति जो या तो लिखित हो सकती है या मौखिक। लिखित शब्द के अंतर्गत पत्र, टेलीग्राफ, फैक्स, ईमेल और विज्ञापन, मौखिक के अंतर्गत दूरभाषिक संदेश आते हैं। अग्रता संवहन में कोई ऐसा आचरण जैसे सकारात्मक कार्य या संकेत भी आते हैं जिससे कि दूसरा व्यक्ति समझ सके कि वह व्यक्ति जो कार्य कर रहा है वह क्या कहना चाहता है। संवहन या संसूचना किसी कार्य के लोप से भी किया जा सकता है। ऐसे लोप का संज्ञापन आचरण द्वारा या ऐसी रजामंदी या सहमति के संज्ञापन द्वारा हो सकता है जो प्रवृत्ति के संदर्भ में हो। यदि मौन को लोभ द्वारा संवहन नहीं माना जाना चाहिए। स्वीकृति का संज्ञापन आचरण द्वारा भी हो सकता है। उदाहरण स्वरूप विक्रेता द्वारा निर्धारित मूल्य पर क्रेता को माल परिदान के मामले में क्रेता की रजामंदी की संसूचना को आचरण द्वारा स्वीकृत माना जाएगा। इसी प्रकार सवारी बस में चलना या वजन मशीन में सिक्का डालने पर संवहन के संज्ञापन की आवश्यकता नहीं है। प्रथम मामले में संवहन का या संसूचना का संज्ञापन आचरण द्वारा, जिसमें लोक परिवहन प्राधिकरण द्वारा किसी यात्री के यात्रा करने का प्रस्ताव है। आगे दूसरे मामले में भी कंपनी द्वारा प्रतिफल वाली सेवा प्रदान करने का प्रस्ताव है, जो आचरण द्वारा संवहन का संज्ञापन है। स्वीकृति की संवहन के संदर्भ में दूसरा मुद्दा कार्य, लोभ या आचरण के प्रभाव का है। ये संवहन की स्वीकृति में या अस्वीकृति में अप्रत्यक्ष रूप से परिणामिक प्रभाव उत्पन्न करते हैं। यदि ऐसा प्रभाव ना हो तो ऐसा संवहन बेकार है, जिसके विषय में स्वीकृतिकर्ता को सोचना है कि वह उसको की गई मात्र मौन स्वीकृति जो एक व्यक्ति के मस्तिष्क में है वह संवहन नहीं होता। ए बैंक द्वारा आ की भूमि बेचने के लिए पारित किया गया एक संकल्प जो आ को संसूचित नहीं किया गया है, यहाँ यह निर्णित किया गया है कि यहाँ ना तो कोई संवहन था और ना ही कोई संविदा।
अब हम अगले मुद्दे पर आते हैं, जब एक स्वीकृति पूर्ण हो जाती है। अधिनियम की धारा चार के शब्दों में यह पूर्ण होती है। प्रस्तावक पहला प्रस्तावक के विरुद्ध तब संपूर्ण हो जाती है जब उसके प्रति इस प्रकार पारेषण के अनुक्रम में कर दी जाती है कि वह प्रतिग्रहीता की शक्ति से बाहर हो जाए। दूसरा, स्वीकृतिकर्ता के विरुद्ध तब संपूर्ण हो जाती है जब वह प्रस्तावक के ज्ञान में आ जाती है। जब प्रस्तावक या प्रस्ताव डाक द्वारा भेजे गए पत्र के माध्यम से स्वीकृत किया जाता है, तब प्रस्तावक के विरुद्ध स्वीकृति का संवहन तब संपूर्ण होगा जब पत्र को प्रेषित किया गया है और प्रतिग्रहीता के विरुद्ध तब संपूर्ण होगा जब उक्त आशय का पत्र प्रस्तावक को प्राप्त हो जाता है। उदाहरण स्वरूप, यदि बा आ के प्रस्ताव को प्राप्त करने के बाद अपनी स्वीकृति चौदह तारीख को डाक से भेजता है और यह स्वीकृति की संवहन या संसूचना आ के विरुद्ध चौदह तारीख को संपूर्ण हो गई जब पत्र डाक में डाला गया, आगे यह स्वीकृति बा के विरुद्ध तब संपूर्ण होगी जब उक्त पत्र आ के पास पहुँच जाए। यहाँ आ बा की स्वीकृति से बाध्य होगा, चाहे उक्त स्वीकृति पत्र डाक के पारेषण के अनुक्रम में विलंबित या गुम हो जाए। यह स्वर्णिम नियम है कि प्रस्तावक संविदा से बाध्य हो जाएगा जब प्रतिग्रहीता द्वारा स्वीकृति पत्र डाक में डाल दिया जाता है, किंतु यहाँ यह आवश्यक है कि पत्र पर सही पता लिखा हो, पर्याप्त डाक टिकट लगा हो और उचित तरीके से पोस्ट की गई हो। पारेषण के अनुक्रम में पत्र खो जाना, दोषपूर्ण परिधान या अपरिधान इत्यादि घटनाएँ एक मान्य संविदा के संदर्भ में कोई प्रभाव नहीं डालती है, जबकि प्रतिग्रहीता के मामले में वह स्वीकृति से तब बाध्य होता है जबकि स्वीकृति पत्र प्रस्तावक के पास पहुँच जाए। इसलिए ऐसे मामले में पत्र का प्रस्तावक तक पहुँचना अत्यंत महत्वपूर्ण है। यदि पत्र परिदा परिधानित न किया गया हो तो स्वीकृति की पूर्णता प्रस्तावक के मतानुसार मानी जाएगी, प्रतिग्रहीता के मतानुसार नहीं। यहाँ निश्चित रूप से एक समीचीन प्रश्न ऐसी परिस्थिति में पैदा होता है कि एक पक्षकार को संविदा से बाध्य माना जाए जब कोई इस बात पर निश्चित नहीं है कि स्वीकृति पत्र गया या नहीं। निर्दिष्ट या विशिष्ट शर्तों का संवहन, कम्युनिकेशन ऑफ स्पेशल कंडीशंस। कभी कभी ऐसी परिस्थितियाँ आ जाती हैं जबकि संविदा विशेष शर्तों पर किया जाता है। ऐसी विशेष शर्तों का संज्ञापन निश्चित रूप से किया जाना आवश्यक है और ऐसी शर्तों की स्वीकृति का संज्ञापन भी आवश्यक रूप से प्रतिग्रहीता द्वारा किया जाना होता है। उदाहरण स्वरूप, जब एक यात्री यात्रा करता है या यात्रा की शर्तें टिकट के पृष्ठ पर छपी रहती हैं, कभी-कभी ऐसी शर्तें यात्री के संज्ञान में आ जाती है और कभी नहीं। हर स्थिति में यह माना जाता है कि टिकट खरीदते समय यात्री को सभी शर्तों का ज्ञान था। जब माँ ने दिल्ली से कलकत्ता की हवाई यात्रा की। जब उसने टिकट के पीछे छपे हुए विशेष शर्तों को देखा जो बहुत छोटे अक्षर में लिखी हुई थी। कभी कभी ऐसी शर्तें एयरलाइंस के कार्यालयों पर प्रदर्शित होती हैं जिसे यात्री अनदेखी कर देते हैं। यहाँ प्रश्न यह है कि क्या ऐसी शर्तें एयरलाइंस द्वारा यात्री को संसूचित की गई और यदि ये क्या यात्री को उसका स्वीकृति किया हुआ मान लिया जाए। इस प्रश्न का सकारात्मक उत्तर मुकुंद दत्त मुकुल दत्त बनाम इंडियन एयरलाइंस उन्नीस सौ बासठ ए I R तीन सौ चौदह में दिया गया, जिसमें वादी ने दिल्ली से कलकत्ता का हवाई सफ़र किया था और शर्तें टिकट पर लिखी हुई थी। एक दूसरा उदाहरण लॉन्ड्री वाले द्वारा अपने ग्राहक को दी जाने वाली रसीद जो कपड़ा लेने के बाद दी जाती है, रसीद पर विशेष शर्तें छपी होती है जिन्हें ग्राहक के लिए उचित संवहन माना जाता है। यह माना जाता है कि ग्राहक द्वारा ऐसी शर्तें की स्वीकृति निश्चित रूप से की गई है। इससे संबंधित मामला था लिली वाइट बनाम आर मुत्तुस्वामी। उपयुक्त संदर्भित मामलों में संदर्भित दस्तावेजों को बिना किसी विरोध के मान्य स्वीकृति माना गया। संविदा का मानक प्रारूप, स्टैंडर्ड फॉर्म्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स। संविदा का मानक रूप, मानक प्रारूप के मामले में यह स्थापित नियम है कि चाहे वह व्यक्ति अभिलेख के अंतर्गत अंतर्वस्तु से परिचित नहीं है, फिर भी वह उस पर बाध्य है, सिवाय इससे कि पक्षकार संविदा के प्रवर्तन के संदर्भ में परिस्थितियों की सूचना की अपेक्षा न करें। किंतु पक्षकार तब बाध्य न होगा जब उसको दिए गए अभिलेख पर छपी शर्तें उन विशेष शर्तों का उचित स्पष्टीकरण करती हैं जिनका किया जाना आशयित है, क्योंकि ऐसी परिस्थिति में वह एक विपरीत स्थिति में होगा। एक भारवाहक किसी माल के परिवहन के लिए बिना शर्त के स्वीकृति करता है, तत्पश्चात वह माल के स्वामी को एक अपनी सीमित दायित्व की विज्ञप्ति देता है। ऐसे मामले में जब तक उन विशेष शर्तों की संवहन या संसूचना परिवहन की संविदा करते समय न की गई है, माल के स्वामी पर बाध्यकारी नहीं है। I hope यह वीडियो आपको पसंद।